तो भाई लोग, क्या आप लोग भी एक नया पीसी लेने की सोच रहे हो और आप सोच रहे हो कि उस पीसी को मैं खुद बिल्ड करूं जैसा कि मैंने ये अपने आप अपना पीसी बिल्ड किया है। तो आज की वीडियो में मैं आपको टॉप 15 टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूं। You should know before your PC building. घबराइए मत, पूरी वीडियो हिंदी में बताऊंगा, इंग्लिश में नहीं बताऊंगा। कहीं आप घबरा गए हो कि भाई ये तो इंग्लिश बोलने लगा, थोड़ा बहुत बोलना पड़ता है ताकि अगर कोई इंग्लिश वाला भी देख रहा है तो उससे भी पता चले कि भाई वीडियो में मैं क्या बताने वाला हूँ। तो कई बार क्या होता है कि वो भी देख लेते हैं और जो जो मैं कर रहा हूँ वो करके सीख जाते हैं। तो भाई आपके लिए तो बहुत अच्छी चीज़ है कि मैं हिंदी में ही बता रहा हूँ, इसलिए वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि मैंने खुद अपना पीसी बिल्ड किया है। जैसे कि आप देख सकते हो भाई चल रहा है, सब कुछ चल रहा है, ठीक है, और आपको क्लीन लुक दिख रहा है, बिल्कुल बढ़िया, केबल मैनेजमेंट सब कुछ दिख रही है। बट सीक्रेट आपको बताने वाला हूँ और ये जो सावधानियाँ बताने वाला हूँ भाई टोटल पंद्रह, बिल्कुल एक भी इनमें से मिस मत कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं और आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए अपना जो पीसी बिल्ड करने के पहले पहले पता होंगी तो आपको वो परेशानियाँ नहीं आएंगी जो मुझे आई, दो तीन आई बट इतनी नहीं आई, बहुत कम आई, क्योंकि मैंने पहले बहुत सी वीडियोस देख ली थी इसके रिगार्डिंग। तो इसलिए आपको बता रहा हूँ कि आपको ये सारा कुछ जितना मेरे को एक्सपीरियंस है इस एक वीडियो में मिलने वाला है। और इस वीडियो के बाद भाई मैं ये pc build kaise करना है ये पूरे पूरे ट्यूटोरियल बताऊंगा, सारी वीडियोस लाऊंगा। तो इसलिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो, इस वीडियो को भी लाइक कर देना, सबसे पहले लाइक करना उसके बाद देखना, अदरवाइज आप भाई भूल जाओगे। और जितने भी लोग भाई देख रहे हो, आप सब सपोर्ट कर रहे हो, आप सबका भाई बहुत ज़्यादा शुक्रिया, बहुत ज़्यादा धन्यवाद। आप सभी जगह से मेरी वीडियोस देख रहे हो। इस वीडियो के नीचे भी कमेंट करके जरूर बताना कि आप किस स्टेट और किस कंट्री से मेरी वीडियो देख रहे हो। एंड भाई आपका दिल से सच में बहुत बहुत शुक्रिया। Let's start.
भाई पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता है।
तो भाई लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहली टिप्स एंड ट्रिक्स से। तो भाई फॉरगेट अबाउट केबल मैनेजमेंट। तो केबल मैनेजमेंट को भूल जाओ, क्योंकि अब यहाँ पर आप देखोगे तो आपको सब कुछ तो भाई बहुत क्लीन दिख रहा है, बट असलियत क्या है कि इसके जो पीछे भाई एक पूरा सिस्टम है जहाँ पर पूरी केबल्स हैं, तो उनको बस ऐसे ही छोड़ रखा है मैंने, क्योंकि दिखने का जो काम है ना भाई आगे का फ्रंट लुक यहाँ पर दिख रही है, पीछे ऐसा ही होता है। तो इसलिए आप क्या करो कि पहली बार जो फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट करो आप, उसमें केबल मैनेजमेंट की टेंशन मत लेना, क्योंकि ये जो असल में जब आप पीसी बिल्ड करने लगोगे तो भाई बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, स्पेशली अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो, इसलिए बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि आप वीडियोज़ देख देख के देख देख के एक स्टेप करोगे, और ये चीज़ ज़रूरी भी है। जल्दबाजी मत करना पीसी बिल्ड करने में, क्योंकि महंगे महंगे कंपोनेंट्स होते हैं, अदरवाइज ख़राब हो जाते हैं अगर आपकी लापरवाही हुई। तो आराम से वीडियोस देखना, जो ट्यूटोरियल जिन्होंने बनाए हुए हैं, मैं भी बनाने आ, बन, मैंने भी बनाया, टेंशन मत लो। आप मेरी वीडियोस देख के भी अपना पूरा पीसी बिल्ड ईजिली कर सकते हो, बिल्कुल ईजी हो जाएगा आपका पीसी बिल्ड। तो ऐसे ही फॉलो करना। और अगर दो तीन हज़ार पे ज़्यादा भी आप खर्च सकते हो तो अपने एक अच्छा केस लेना। ये सभी लिंक्स भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जितना भी मेरा सेटअप है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, कमेंट भी पिन कर दूंगा। बट भाई मैं इतना कहना चाहूँगा कि एक अच्छे केस में इन्वेस्ट कीजिएगा, क्योंकि इससे क्या होता है कि आपकी देखो केबल्स कहीं पर नहीं दिख रही, और मैंने केबल मैनेजमेंट भी अभी नहीं की है, अभी तक नहीं की है, फिर भी आपको इतना अच्छा लुक आ रहा है, इसलिए थोड़ा सा आप इन्वेस्ट कर सकते हो अच्छे कैबिनेट में भी। नंबर दो, Watch more videos of different creators for PC build at least 20 times full videos. तो भाई सिर्फ मेरी ही नहीं, और भी जितने क्रिएटर्स हैं उन सब की वीडियोस भी देखो, जो भी पीसी बिल्ड करना सिखाते हैं। बहुत अच्छे अच्छे चैनल्स हैं अपने इंडियन में ही, हिंदी में बहुत अच्छे अच्छे सिखाते हैं। तो इंडिया में भाई बहुत क्रिएटर्स हैं, सबको देखो, क्योंकि कुछ ना कुछ आपको सबकी वीडियोस में थोड़ा अलग अलग देखने को मिलता है। बहुत सी ऐसी चीज़ें होंगी जो शायद वैसे तो मैंने सारी कवर कर दी है, बट हो सकता है फिर भी मेरे से कुछ छूट जाए तो वो बाकी से भी। तो अगर आप मान लो आज से एक साल बाद भी पीसी बिल्ड करने की सोच रहे हो तो आज से वीडियोस देखनी स्टार्ट करो और पूरी पूरी वीडियोस देखो, पूरी वीडियोस देखो कि क्या से क्या क्या कर रहे हैं, सबसे पहले क्या चीज़ की जाती है, पहला स्टेप क्या है। जब आप दो चार बार, दस बार, बीस बार वीडियोस देख लोगे तो आपको अपने आप पहले ही कॉन्फिडेंस होगा कि भाई मैं अपना पीसी बिल्ड ईजिली कर पाऊंगा। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और एक चीज़ मैं और बता देता हूँ, जो अपना पीसी बिल्ड है किसी और से मत कराने की सोचिएगा कि मैं एक दो हज़ार रुपये दे दूंगा, चार पाँच हज़ार जितने भी है कि मैं किसी और से करवा लूँगा। भाई ये चीज़ भूल जाना, अपने आप करना, क्योंकि बाद में इन फ्यूचर आपको कभी भी कोई चीज़ इसमें मान लो चेंज करनी पड़ी तो आपको पता होना चाहिए भाई उसे कैसे चेंज करना है। अदरवाइज़ आप पूरा जो सीपीयू है ये लेके कहाँ भागते फिरोगे, अपनी कैबिनेट लेके कहाँ भागते फिरोगे आपको, क्योंकि अगर घर बुलाओगे तो पैसे वो ज़्यादा लेगा। तो इसलिए अपने आप कोशिश करो कि पीसी बिल्ड खुद करो। और छोटी मोटी चीज़ें अगर मान लो इन फ्यूचर आपने रैम कभी लगानी है, कभी कोई दिक्कत आ जाती है, कभी आपने जो फ़ैन मैंने खुद लगाए हुए हैं, कभी मान लो आपका मन करता है दूसरे फैंस लगाने हैं, तो आपको ये सब चीज़ें आनी चाहिए, ठीक है। नंबर तीन, तीसरा point, first buy GPU then buy everything else. तो भाई सबसे पहले अपना ग्राफिक्स कार्ड बाय करो। जैसे कि आज के टाइम पे भाई बहुत शॉर्टेज चल रही है, आने वाले टाइम में बात अलग हो सकती है, बट अभी बहुत शॉर्टेज चल रही है ग्राफिक्स कार्ड की। आज डेट है, डेट आपको मैं बता देता हूँ जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ये वीडियो बना रहा हूँ मैं तीन जुलाई 2021 में। तो आज के दिन तो भाई शॉर्टेज है काफ़ी ज़्यादा ग्राफिक्स कार्ड की, इसलिए सबसे पहले अपना ग्राफिक्स कार्ड का इंतजाम करो, उसके बाद बाकी जितने कंपोनेंट्स हैं उन्हें खरीदो। अदरवाइज भाई अगर आपके पास ग्राफिक्स कार्ड नहीं है तो आपको डिस्प्ले नहीं आएगी और आपका काम सारा रुक जाएगा। या तो आप एपीयू बिल्ड बनाओ, एपीयू बिल्ड का सिस्टम अलग है, मैं तो यही कहूँगा आपकी अपने अच्छा एक सीपीयू लेना, क्योंकि एपीयू में उतनी आपको मज़ा नहीं आता है जो आप गेम्स वगैरह के लिए स्पेशली बनाते हो। अपना गेमिंग पीसी हो चाहे पीसी कोई भी हो, मेनली ज़्यादातर लोग गेमिंग पीसी ही बनाना चाहते हैं। आजकल गेमिंग में बहुत क्रेज़ है, बट कई बार लोगों को वीडियो एडिटिंग के लिए चाहिए, क्रिएटर्स जितने भी हैं, कई बार और भी चीज़ों के लिए चाहिए होता है, कोई आर्किटेक्चर करना चाहता है, कोई और, तो इन सब चीज़ों के लिए भाई ग्राफिक्स कार्ड तो सभी में चाहिए, ठीक है ना। इसलिए सबसे पहले ग्राफिक्स कार्ड ही खरीदो, उसके बाद बाकी चीज़ें करो। जो लैपटॉप ले रहे हैं उनकी बात अलग है, ये सिर्फ पीसी बिल्ड की वीडियो है भाई। नंबर चार, has have spare money at least ten to fifteen K. तो भाई ये सारे पॉइंट्स मैंने जब जैसे जैसे मैं अपना पीसी बिल्ड करता मैं लिखता जाता था ताकि मैं आपको बाद में बता सकूं, इसलिए मुझे याद रहें, इसलिए मैं लिखता गया ताकि मुझे जो जो कहीं पर भी कोई दिक्कत आई। तो भाई यहाँ पर मैंने ये चीज़ आपको बताई है कि चौथा पॉइंट यही है कि आपका पूरा पीसी बिल्ड होने के बाद भी आपके पास दस से बीस हज़ार रुपये रहने चाहिए। इसका क्या होगा भाई, कई बार क्या होता है कि एट ए टाइम कोई चीज़ ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है कि आपको कोई सामान वापस करना पड़ता है, तो उसके बाद आपको दूसरा सामान लेना पड़ेगा एट अ टाइम, नहीं तो आपका पीसी जो बिल्ड कर रहे हो वो रह जाएगा। कई कई बार लोग बहुत ज़्यादा टाइट बजट रखते हैं भाई उनके पास दो चार हज़ार भी एक्स्ट्रा नहीं होते और जब ज़रूरत पड़ती है तो उनको ऐसा हो जाता मुँह। तो भाई ऐसा ना हो, इसलिए कोशिश यही करो जितने का आप बजट बना रहे हो अपना, मान लो एक लाख का बना रहे हो तो अपने पास एक लाख बीस हज़ार रुपये रखना, थोड़ा चाहे कहीं से भी लेके रख लेना है इमरजेंसी के लिए बीस हज़ार की बाई चांस ज़रूरत पड़ गई किसी भी चीज़ के लिए तो आपके पास होने चाहिए। ये मैं बहुत भाई आप ये समझ लो कि एक बड़े भाई की तरह एडवाइस दे दे रहा हूँ आपको, क्योंकि ये सब चीज़ें हैं जो नॉर्मल आपको जितने भी इंग्लिश के गोरे टक वाले हैं वो सब नहीं बताएंगे। ये चीज़ आपको हम ही बता सकते हैं क्योंकि हमें पता है कि किस तरह हम आ, अपने पीसी बिल्ड कर रहे हैं और किस तरह की परेशानियाँ हमें आ सकती हैं। तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, लाइक कर देना क्योंकि बहुत काम की चीज़ें हैं। नंबर पाँच, तो भाई take help from parents brother but don't give them work to do in PC, only additional help. तो भाई अपने जितने भी पेरेंट्स ब्रदर सिस्टर होते हैं उनसे आप पीसी बिल्ड के टाइम हेल्प ले, हेल्प लेना। आ, कई बार चीज़ें इधर उधर करनी होती है, हेल्प लेना, बट उनको पीसी बिल्ड करने मत देना। कई बार क्या होता है इसमें स्क्रू वगैरह टाइट करने होते हैं तो किसी और को मत करने देना, क्योंकि आपने वीडियो देखी आपको पता है स्क्रू वगैरह बहुत प्यार से टाइट करने होते हैं। हल्का सा भी आपने ज़्यादा कर दिया तो आपका जितने भी कॉम्पोनेंट्स होते हैं, जिस भी स्क्रू जिसका टाइट कर दिया ज़्यादा वो ख़राब हो जाएगा, चिप्स होती है इनमें, तो इसलिए बहुत ध्यान रखिएगा, हेल्प ले लीजिएगा, क्योंकि कई बार इधर उधर करना होता है कोई भी काम के लिए, तो अपने दो पेरेंट्स या ब्रदर सिस्टर जिनकी भी हेल्प लेने चाहो आप ले सकते हो, ज़रूर लीजिए, फ़ायदा रहेगा, अच्छा रहेगा। अपने आप सबका मत कीजिएगा, उनकी देख रेख में कर लीजिएगा, बट उनको कोई स्पेशल जैसे कि कोई स्क्रू टाइट करने का काम है या कोई ग्राफिक कार्ड कहीं लगाना, कोई भी काम ऐसा करना है वो कभी मत दीजिएगा, क्योंकि मैं मेरे को पता है आ, ये सब काम में गड़बड़ हो जाती है और अगले ने अगर ख़राब करे तो कहेंगे भाई मेरे को नहीं पता, तूने कहा था करने को, मैंने कर दिया, ऐसा काम हो जाता कई बार, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा। नंबर छः भाई, check seal for every product. जितने भी आप कंपोनेंट्स खरीद रहे हो सब चीज़ों की सील चेक करना कि वो सील्ड हैं कि नहीं, क्योंकि सबसे ज़रूरी चीज़ होती है कि जितने भी आप कंपोनेंट्स खरीद रहे हो, कोई भी ग्राफिक्स कार्ड, कोई भी आपका प्रोसेसर, जितनी भी चीज़ें होती हैं, चाहे आप ऑनलाइन खरीदो चाहे आप ऑफलाइन खरीदो, सभी चीज़ों की सील जरूर चेक करो। जो चीज़ें सील्ड होती हैं वो जल्दी, मैंने चेक किया नाइन्टी नाइन परसेंट कभी ख़राब नहीं होती हैं, जितनी भी चीज़ें सील्ड होती हैं। बट जो चीज़ सील्ड नहीं है उस चीज़ पे डाउट करो ज़रूर, ध्यान से, बहुत ध्यान से, ठीक है ना, डाउट करना चाहिए आपको। जैसे ही देखो कि ये चीज़ सील नहीं है, सबसे पहले तो उसकी अनबॉक्सिंग वीडियो जरूर बनाओ, तो सबकी बनानी है, बट उसकी ज़रूर उसको एक शक के घेरे में देख लो कि भाई ये चीज़ गारंटी ख़राब होगी, और वो होती भी है, ये भी आपको बता देता हूँ। कई बार जैसे कि आप ऑनलाइन चीज़ें मंगाते हो, कई बार ऐसी चीज़ें होती हैं, कई बार जो सेलर होते हैं आपके साथ धोखा करते हैं, तो उस चीज़ में ध्यान रखिएगा, उस चीज़ को साथ के साथ कोशिश कीजिए रिटर्न कीजिए और रिफंड करवाइए। और एक और चीज़, जब भी आप ये सब चीज़ें ऑनलाइन ख़रीदते हो ऑनलाइन, तो उनका एक सात दिन का टाइम होता है, तो उसके पहले ही आप सारा कुछ अपना चेक कर लेना, क्योंकि अगर सात दिन निकल गए तो भाई आपको बहुत दिक्कत आने वाली है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। आजकल अमेज़न और फ्लिपकार्ट ने सात दिन का टाइम कर दिया है, ठीक है ना, पहले दस दिन था, अब सात दिन कर दिया है। तो ये चीज़ बहुत दिक्कत वाली हो जाती है। अगर आपका जो रिटर्न पीरियड है वो निकल गया तो भाई आप रिटर्न नहीं कर पाओगे उसको, फिर आपको दिक्कत होती है, सर्विस सेंटर के गेड़े काटने पड़ते हैं। उससे अच्छा है पहले ही चेक कर लो। इसलिए आपको कह रहा हूँ कि इस तरीके से मंगाइए। अगर आप ऑनलाइन चीज़ें मंगा रहे हैं कि उनकी डिलीवरी डेट चेक कर लीजिए कि सभी सामान क्या आपका आ जाएगा जिस टाइम पर आपको चाहिए। इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा। नंबर सेवन पॉइंट है भाई आपका, make unboxing videos always for your safety. चाहे आप यूट्यूबर हैं चाहे नहीं हैं, उसका कोई लेना देना नहीं है, बट भाई अनबॉक्सिंग वीडियोस इतने इतने महंगे प्रोडक्ट्स हैं, दस से बीस हज़ार रुपये या उससे भी महंगे प्रोडक्ट्स होते हैं, कहीं तीस हज़ार चालीस हज़ार के भी होते हैं। जैसे कि हमारा प्रोसेसर तीस हज़ार रुपये का था, समझ गए। तो ऐसे ही कई बार बहुत महंगी चीज़ें भी होती हैं, तो उनकी आपको अनबॉक्सिंग वीडियो बनानी ही बनानी है। जब सारा कुछ सही हो बाद में चाहे आप डिलीट कर देना, बट आप अनबॉक्सिंग वीडियो, और ये अनबॉक्सिंग वीडियो अनकट वीडियोज़ होनी चाहिए, उसमें कट नहीं होना चाहिए। तो इसलिए कोशिश करो मोबाइल की थोड़ी स्पेस खाली करो और पूरी वीडियोस बनाओ। चाहे एक पेन पेन ड्राइव वगैरह ले लेना, बाद में अपना मोबाइल अगर कई लोगों की स्टोरेज कम होती है तो वो क्या करो कि अपनी जैसे एक वीडियो बना ली उसके बाद उसको अपने पेन ड्राइव में डाल दो, लैपटॉप के थ्रू या ओटीजी केबल के थ्रू, ऐसे काम कर लो। भाई ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं। मैं आपके भाई चाहता हूँ कि पैसे बचा के रखूँ, जो लोग बहुत मेहनत से, मुझे पता है ये मैंने पीसी बिल्ड अपनी भाई यूट्यूब की इनकम से किया है, तो मुझे पता है कि चीज़ कैसे बनाई जाती है। तो कईयों के पास माँ पेरेंट्स के पास पैसे होते हैं वो तो बहुत ईजिली दे देते हैं, बट जिनके पास नहीं होते, जो अपनी मेहनत से कमाते हैं या जिनको पता है कि पैसे भाई बहुत ज़्यादा मुश्किल से आ रहे हैं, आप बहुत ध्यान से उनको खर्च करो। इसलिए सब चीज़ें मैं बता रहा हूँ, क्योंकि ये चीज़ें सब नहीं बताते हैं। उसके अलावा भाई आपको बता दूं कि नंबर एट पॉइंट है यूज़ एंटी स्टैटिक ग्लव्स और रिस्ट बैंड। तो भाई क्या होते हैं ये जितने भी motherboard वगैरह होते हैं ना, इनमें स्टैटिक चार्ज होता है तो उससे ख़राब हो जाते हैं कई बार। जैसे कि हम देखते हैं कि जो हमारे गर्म चादर वगैरह होती हैं उनमें से स्पार्किंग से निकलती है कई बार, जब ठंड वगैरह होती है, जब आप रात में देखोगे उनको रगड़ो तो वो चार्ज हो जाते हैं। तो हमारे कई बार हैंड्स वगैरह में भी होते हैं, चार्ज हो जाता है कई बार हाथ वगैरह, तो उस चीज़ का ध्यान रखना। इसलिए कई ग्लव्स वगैरह भी आते हैं। तो जिस टाइम पे मैंने पीसी बिल्ड किया उस टाइम पे ऐसा इतना कुछ नहीं था। उसके अलावा आप और भी चीज़ें ट्रिक्स यूज़ कर सकते हो, मेटल वगैरह पे पहले हाथ वगैरह रख लो ताकि आपके हाथ में बिल्कुल चार्ज ना रहे, स्टैटिक चार्ज होता है वो इन सब चीज़ों को डैमेज करता है। ना करे तो अच्छी बात है। मेरे पीसी बिल्ड में मैंने किया तो मैंने तो विदाउट ग्लव्स किया था, बट अगर आप कोशिश करें तो ग्लव्स वगैरह पहन ले तो ज़्यादा अच्छा है। ये चीज़ मैं आपको बताता हूँ, कई बार उसकी वजह से प्रोडक्ट ख़राब भी हो जाते हैं, तो उस चीज़ का भी आप थोड़ा ध्यान रखिएगा।
नंबर नाइन भाई, buy your cabinet first then build your PC, क्योंकि इसमें स्टार्ट बटन का चक्कर होता है। तो जो ये भाई मैंने कैबिनेट जब बाई की थी तो कैबिनेट काफ़ी दिन बाद आई, जिस वजह से, क्योंकि ये भाई बहुत रेयर मिल रही थी उस टाइम पे। आज के टाइम पर तो इजीली मिल जा रही है, और जिस टाइम पे मैंने ली थी तो लगभग बहुत कम लोगों ने उस टाइम पर ली थी। लगभग ये जिस टाइम पर अमेज़न पर अवेलेबल हुई थी तो ये प्रोडक्ट सबसे पहले मेरे पास ही आया था, कुछ लोगों ने ही उस टाइम पर ली थी, और जब मेरे पास आई थी तो इतने लोगों ने इसकी वीडियोज़ नहीं बनाई थी। तब भाई मेरी वीडियोज़ थी, तो मैंने कहा कि भाई मेरे पास है, मेरे पास, तो लोग बताने लगे भाई मेरे पास भी है, मेरे पास भी है, तेरे पास अकेले के पास नहीं है। तो मैं कहा कोई बात नहीं भाई, वीडियोज़ बनाओ, लोगों को हेल्प करो, ठीक है। अब मैं इसकी पूरी वीडियो बना रहा हूँ, अगर आप में से कोई इस कैबिनेट को खरीदता है तो इसको कैसे कैसे इसमें चीज़ें इंस्टॉल करनी है वो आपको मेरी वीडियोज़ में दिख जाएगा, तो आप इजीली आप अपना पूरा जो वीडियो है वो देख सकते हो, ठीक है। तो इसमें क्या होता है भाई, एक स्टार्ट बटन होता है। अदरवाइज अगर आपके पास कैबिनेट नहीं है, अगर आप कैबिनेट में आ, उसको नहीं यूज़ करते हो, तो इसमें दो पॉइंट होते हैं, तो उनको आपस में टच करने पर, किसी स्क्रू ड्राइवर से टच करने पर ये स्टार्ट बटन का काम करता है। जो स्टार्ट बटन होता है, जैसे स्टार्ट बटन के बिना जैसे पीसी नहीं चलता ना, तो उसके लिए भाई कोशिश यही करो कि अपने कैबिनेट में ही इंस्टॉल करना। और जिसको नहीं आता, क्योंकि अगर अगर आपने गलत जगह पर स्क्रू लगा दिया तो आपका motherboard पूरा फूक जाता है, समझ गए, उसमें प्रॉब्लम आ जाती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना कि अपना कैबिनेट ले लेना और उसके बाद अपना पीसी बिल्ड करना, यानी सब चीज़ें एक साथ मंगा लेना, उसके बाद ही अपना पीसी बिल्ड करना। अगर आप चाहे ऑफलाइन चाहे ऑनलाइन, दोनों चीज़ों में यही चीज़ आपको बता रहा हूँ मैं। उसके अलावा भाई बात आती है नंबर दस, make future proof PC if have extra budget. अगर आपके पास भाई एक्स्ट्रा बजट है तो आप अपने पीसी को एक्स्ट्रा मतलब फ्यूचर प्रूफ बना सकते हो। अगर टाइट बजट वाले तो भाई आपके लिए ये पॉइंट नहीं है। टाइट बजट वाले मुझे पता है कई बार उनके पास जितना चाहिए उतने पैसे भी नहीं होते, बट कई बार आपके पास एक्स्ट्रा पैसे होते हैं। तो जैसे कि अगर आपके पास एक्स्ट्रा पैसे हैं तो जो आप प्रोसेसर है वो आप बड़ा ले सकते हो ताकि आपको फ्यूचर में भी काम आ जाए। आप जो ग्राफिक्स कार्ड है वो बड़ा ले सकते हो, आप पावर सप्लाई पावर सप्लाई थोड़ी बड़ी ले सकते हो। अब बड़ी मतलब कि इतना भी नहीं कि बहुत ज़्यादा बड़ी ले लो, बट आपको जैसे लगता है कि मुझे इस चीज़ की फ्यूचर में हो सकता है शायद ज़रूरत पड़ जाए, तो उसके हिसाब से आप पावर सप्लाई वगैरह में इन्वेस्ट कर सकते हो। ये आपकी मर्जी है। मैं आपको मैं बिल्ड बता देता हूँ कि इतने रुपए तक ये ये चीज़ें चाहिए, तो वो तो चलो अच्छी बात है। बट अगर उसके अलावा आपके पास पैसा है, आप सोच रहे हो कि मैंने भाई ये अभी ले लेता हूँ, इसके बाद मैंने इस चीज़ पे शिफ्ट करना है, अभी मेरे पास छोटा ग्राफिक्स कार्ड है, कल को मैंने बड़ा ग्राफिक्स कार्ड लेना है, तो कितनी वो वाटेज लेगा उसके हिसाब से आप पावर सप्लाई पहले ही बड़ी ले सकते हो। जैसे अभी मैंने साढ़े सात सौ वाट की ली है, तो अगर मेरा पहले मैंने सोचा होता कि मैंने थर्टी नाइन्टी बाद में लेना, अभी मेरा ग्राफिक्स कार्ड छोटा है सिक्सटीन फिफ्टी है, क्योंकि मुझे अवेलेबिलिटी के कारण मुझे ग्राफिक्स कार्ड नहीं मिले थे, तो मैंने ये ले लिया था। तो मैंने पहले सोचा हुआ था कि भाई मैंने बाद में thirty seventy thirty seventy T I जैसे ग्राफिक्स कार्ड लेने हैं, इसलिए मैंने साढ़े सात सौ वोल्ट की पावर सप्लाई ली है, क्योंकि जो मेरा ग्राफिक्स कार्ड है वो बिना मतलब साढ़े चार सौ से पाँच सौ वाले पावर सप्लाई पर भी मेरा ग्राफिक कार्ड चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है प्रोसेसर के साथ में। बट मैंने पहले साढ़े सात सौ वाट की पावर सप्लाई ली है, क्योंकि मुझे पता कि मैंने फ्यूचर में छः महीने बाद, साल बाद मैंने thirty seventy, thirty seventy T I, thirty eighty जैसे ग्राफिक्स कार्ड यूज़ करने हैं, इसलिए साढ़े सात सौ वाट की पावर सप्लाई मैंने पहले ही ले ली है। तो इस तरह अपने फ्यूचर प्रूफ कर सकते हो अपने बिल्ड को, ये आपकी मर्जी है, ठीक है। नंबर ग्यारह भाई, invest in good power supply. तो भाई पावर सप्लाई आप जो भी ले रहे हो, आप एक अच्छी पावर सप्लाई लीजिएगा। कोशिश कीजिए अगर आप एक लाख रुपए से ऊपर का बिल्ड बना रहे हो तो कम से कम गोल्ड सर्टिफाइड हो। जिन लोगों को नहीं पता कि गोल्ड सर्टिफाइड क्या होता है, ये एक ग्रेड होती है, क्योंकि इनमें आ, क्या होता है, स्टार्टिंग ब्रॉन्ज से हो जाती है, एक तो नॉन वो होते हैं तो ब्रॉन्ज से हो जाती है, उसके ऊपर ऐसे ऐसे करके स्टेप बढ़ता है। तो जो गोल्ड वाली होती है, एक ब्रॉन्ज के ऊपर सिल्वर फिर गोल्ड, बट जो गोल्ड वाली होती है वो काफ़ी अच्छी मानी जाती है। तो कई बार क्या होता है, अचानक से लाइट चली जाती है, जैसे कि अभी मेरे इसमें भाई मैंने कोई यूपीएस वगैरह नहीं रखा हुआ, तो अचानक से लाइट जाती है तो जो पूरा लोड होता है वो पावर सप्लाई अगर आपके पास एक अच्छी है तो उस पर आता है, और जो बाकी कंपोनेंट्स हैं वो नहीं फूकते हैं, उनको कोई डैमेज नहीं होता है। इसलिए एक अच्छी पावर सप्लाई में इन्वेस्ट जरूर कीजिएगा। नंबर बारह भाई, जो इसका स्टॉक कूलर होते हैं, स्पेशली मैं AMD के प्रोसेसर की बात बता रहा हूँ, उनमें जो स्टॉक कूलर होते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं। अगर आपके पास एक्स्ट्रा बजट नहीं है तो आप अपने स्टॉक कूलर को यूज़ कर सकते हो कि आपका मुझे पता ज़्यादा काम जिनका नहीं होता बहुत ज़्यादा, तो अपने स्टॉक कूलर को यूज़ जरूर कीजिएगा। जैसा कि आप देख रहे हो ये रेत प्रिज्म है, मेरा Ryzen seven thirty eight hundred X processor है, तो उसमें आप देख सकते हो, ये देख रहे हो कितना सुंदर लग रहा है, सुंदर भी लग रहा है और मुझे अभी के लिए तो भाई सही है, अभी मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। आने वाले टाइम में अगर मेरे को कोई लिक्विड कूलर लगाना होगा तो मैं लगा लूँगा, बट इसका कई लोग स्टॉक कूलर यूज़ ही नहीं करते हैं, उनको लगता है घटिया है, तो भाई घटिया नहीं है, कंपनी पागल नहीं बैठी है, उसने बनाए हैं, बहुत प्यारा भी दिखने में तो बहुत प्यारा है और कूलिंग भी अभी के लिए ठीक कर दे रहे हैं। इन फ्यूचर अगर बाई चांस आपके पास अभी पैसे नहीं है तो अभी आप इसको यूज़ करो, इन फ्यूचर जब आपके पास पैसे आएंगे तो आप लिक्विड कूलर पर अपग्रेड कर सकते हो। तो अब बात करता हूँ भाई नंबर तेरह की। नंबर तेरह पर है use RAM in dual channel memory, दो स्टिक्स, दो स्टिक जो होती हैं उनको यूज़ करो, सिंगल स्टिक मत यूज़ करो। अगर आप सोलह जी बी रैम लेना चाहते हो, जैसे मेरी सोलह जी बी है तो मैंने आठ आठ जी बी की दो स्टिक्स यूज़ की हैं, ये छत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ वाली रैम है, तो मैंने आठ आठ जी बी की भाई दो स्टिक्स यूज़ की है, मैंने सोलह जी बी की सिंगल स्टिक नहीं यूज़ की, क्योंकि जो डुअल चैनल मेमोरी यानी दो स्टिक्स होती हैं उनको भी तरीका होता है लगाने का, वो भी मैं आपको वीडियो में सबको दिखा दूंगा कैसे कैसे क्या करना है, टेंशन मत लेना बिल्कुल भी, जो चीज़ें हुई पड़ी हैं वो सब आपको मैं बता दूंगा। तो इसको डिफरेंट डिफरेंट स्लॉट्स में लगाने से हमें ज़्यादा अच्छा, स्पेशली AMD के जो प्रोसेसर होते हैं उनके साथ ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस मिलती है, इसलिए हमेशा कोशिश यही करो डुअल चैनल मेमोरी लो। अगर आप मान लो बत्तीस जी बी ले रहे हो तो आठ आठ जी बी की चार ले लो, इसमें भी फ़ायदा होता है, या सोलह जी बी की आप दो ले लो, ठीक है। अगर आप सोलह जी बी यूज़ करना चाहते हो तो आठ आठ जी बी की दो ले लो, यानी सोलह जी बी सिंगल रैम से अच्छा है आठ आठ जी बी की दो ले लो। तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं, आपको पता होनी चाहिए। नंबर फोर्टीन भाई, ओनली गेमिंग, अगर आपको सिर्फ गेमिंग करनी है तो आप राइजन 5 के जो भी आगे, चाहे 3600 हो चाहे 5600 हो, पहले तो 2600 भी लोग बहुत यूज़ किए हैं। तो अगर सिर्फ आपको गेमिंग का काम है तो आप ये वाला जो राइजन 5 के सीरीज़ के प्रोसेसर हैं वो यूज़ कर सकते हो। बट अगर आपका काम भाई gaming plus editing plus streaming का है या कंटेंट क्रिएशन करना है तो आप राइजन 7 सीरीज़ के जाओ, चाहे 3700, 3800, 5800, तो इन प्रोसेसर पर आप जा सकते हो। अगर इससे भी ज़्यादा जाना चाहते हो तो उससे भी ज़्यादा जाओ, उससे कोई दिक्कत नहीं है, कोई बैंड नहीं है कि आप बस इतना ही जा सकते हो, कोई बंदिशें नहीं है, आप जितना मर्जी ऊपर जाओ। बट अगर आप बजट पे हो तो इतना ज़रूर करो कि अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो, स्ट्रीमिंग करना चाहते हो तो कम से कम राइजन 7 जरूर लीजिएगा, ठीक है, ये भी जरूरी चीज़ है। नंबर 15 भाई बहुत ज़रूरी चीज़ है, use solid table for expensive PC, don't show, don't use cheap mirror desk. यानी कि भाई कई शीशे वाले जो होते हैं, कई लोग वो भी बनवाने की कोशिश करते हैं, या कई लोग वो टेबल यूज़ करते हैं जिनमें भाई उनमें ना गत्ता सा होता है, उनमें वुडन नहीं होती। ये तो आप देखोगे पूरे मेरे टेबल की वीडियो बनाई हुई है मैंने, पूरी एक से डेढ़ घंटे की वीडियो है पूरी, इसकी प्रोसेस 7 दिन लगे थे इस टेबल को बनाने में, पूरी कंप्लीट मैं आपको दिखा दूंगा, अभी तो बस कैमरा हिलाने की जरूरत नहीं है। बहुत सुंदर टेबल है और ये पूरा भाई प्लाईवुड है, प्लाईवुड है, इसके ऊपर सनमाइका लगा हुआ है, क्या फिनिशिंग है आप देखोगे बहुत मज़ा आता है। और भाई ये सॉलिड टेबल है, तो इसके ऊपर मैंने इतना महंगा भाई 2.5 से 3 लाख का पीसी है तो इसके ऊपर रखा हुआ है। अगर आप भी 1 लाख से ऊपर का पीसी बनाते हो तो आप जरूर ध्यान दीजिएगा कि आपके पास एक अच्छा टेबल हो, ऐसा ना हो कि बाई चांस टेबल गिरे और आपका सारा जो सपना है वो चूर चूर हो जाए, समझ रहे हो, ध्यान रखना इस चीज़ का, बहुत ज़रूरी चीज़ है। उसके अलावा भाई ये तो 15 टिप्स हो गए, इसके अलावा बोनस टिप बताता हूँ जो इसका बहुत ज़रूरी चीज़ है, अभी सब्सक्राइब करने को नहीं कह रहा हूँ, टेंशन मत लो। <laughs> इसका भाई एक 24 पिन का पावर केबल होता है जो मदरबोर्ड का होता है, जो आपकी पावर सप्लाई से निकलता है, तो वहाँ पर लगा हुआ है। तो इसमें क्या है कि एक बार अगर आपने मदरबोर्ड में लगा दिया ना अच्छे से, तो वो कई बार इतनी आसानी से निकलता नहीं है, जो बिगनर्स होते हैं अभी भी नहीं निकलता मेरे से बताओ। तो ज़रूरी एक बार अगर आपने लगा दिया तो उसमें मदरबोर्ड से निकालने की ज़्यादा कोशिश मत करो, उसको सिर्फ पावर सप्लाई में से निकाल लो, पावर सप्लाई में से निकाल के मदरबोर्ड एज इट इज़ रहने दो, ठीक है। और कोशिश यही करो कि अगर आपने स्लीव्ड केबल्स वगैरह जो शॉफ वाली होती हैं वो लेनी है तो पहले ही ले लेना, क्योंकि बाद में अगर एक बार ये लग गई तो बाद में निकालनी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है, बहुत ज़्यादा। मेरे को बहुत प्रॉब्लम आई उस चीज़ में, सिर्फ एक सिंगल चीज़ थी जिसमें मुझे प्रॉब्लम आई, जिस चीज़ के बारे में मेरे को थोड़ा सा हाँ लगा कि भाई इसमें प्रॉब्लम है, बाकी मुझे किसी भी चीज़ में प्रॉब्लम नहीं आई। आप देखोगे वीडियो जो मैंने बनाई है, आने वाले टाइम में मतलब मैं डेली एक एक करके डालने लगूंगा, एक स्टेप भी स्टेप बाय स्टेप भी डालूंगा, प्लस एक कंप्लीट वीडियो भी डालूंगा, सब देख लेना आप, सब आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। तो भाई उसमें क्या है कि मुझे को इस चीज़ में प्रॉब्लम आई थी, ये चीज़ मैं बता रहा हूँ, इस चीज़ में प्रॉब्लम आई, बाकी मुझे किसी चीज़ में प्रॉब्लम नहीं आई, क्योंकि मैं लगभग मुझे लगता है पचास से सौ वीडियोज़, पचास से सौ बार अलग अलग क्रिएटर्स की वीडियोज़ देख के मैंने फिर ये अपना जो आ, बनाया है। तो बड़ा मेरे को, मैं तीन चार वही बताता हूँ क्रिएटर्स जिनकी मैंने वीडियोज़ देखी, जिनकी मुझे हेल्प मिली। एक तो भाई टेक नेशन का आयुष भाई, बढ़िया है, उम्र शायद मेरे ख्याल से मेरे से एक दो साल छोटा ही होगा, ज़्यादा भी हो सकता है। <laughs> बट भाई ने अच्छी वीडियो बनाई है और पूरी कंप्लीट वीडियो बहुत अच्छे से समझाया है। उसके देखे मैंने I G Indian gamer, I I am Indian gamer I G, या वो वाला <laughs> टोपी पहन के रखता भाई, तो उसकी वीडियो भी काफ़ी अच्छी थी, उसने भी कंप्लीट वीडियो काफ़ी अच्छी बनाई है, कई चीज़ें मुझे उससे भी सीखने को मिली। मोडेक्स टेक नाम का चैनल है, तो उसकी वीडियो भी काफ़ी अच्छी थी भाई, कई चीज़ें उसमें मैंने देखी। तो ऐसे ही होता है भाई, डिफरेंट कंटेंट क्रिएटर्स की वीडियोस देखनी पड़ती है, हमें ध्यान रखना पड़ता है। कई बार कुछ चीज़ें हमें इधर से सीखने को मिलती है, कुछ चीज़ें इधर, अब कुछ चीज़ें आपको मेरे से सीखने को मिलेंगी। याद रहेगा आपको, मेरा नाम Shiva Dubey है, मैंने बताया नहीं है, चलो कोई बात नहीं, चैनल के नाम पे आपको पता चल ही जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। अपना चैनल टेक का भी है, यूट्यूबर शिवा, तो उस पर भी जाके दे सकते हो। तो भाई नाम याद रखना, क्योंकि बाकी मैं पूरे वीडियो में चला दूंगा, आपको पढ़ते पढ़ते ही रहेगा, कोई चक्कर नहीं है। तो भाई ये चीज़ें हैं। और लास्ट टिप भाई, जो स्पेशल बोनस टिप है, सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको लगातार आप वीडियोस मिलने वाली हैं, तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये टिप्स भाई शेयर कीजिएगा, जो भी आपके नज़रों में कंटेंट क्रिएटर या यूट्यूबर बनने वाला आने वाले टाइम में, जो भी अपना पीसी बिल्ड करने वाला है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पिंग वीडियोज़ है और जल्दी नहीं मिलती है, तो शेयर कर देना। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलती है नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys, bye bye.